कोटवाली टांडा छेत्र के नारायनपूर गाउं में महेस सिंग उम्रू पैतालिस वर्स है जो पी आरडी जवान हर्स का नारायनपूर में शोब मिलने से मचीज संसरी सूचना मिलते ही परिजॉन घटना स्टर पर पहुचे और इसके बाद पुलिस को हत्या की सूचना ड़ है बैरहाल पुलिस इस बिंदो पर भी चाच कर रही है थाना चांडा छेत्र अंतरगर्थ प्यार्टी जवान बैचिन नंबर 650-540 महें सिंग उम्रू लगभग पैतालिस वर्स जाती चोहन पूत्र स्वर्गय कोवर सिंग निमासी मिलक नारायनपूर थाना चांडा लगभग नाराणपूर ने लोहे की रोड से पीट पीट कर उक्त पी आडी जवान महिशु सिंग की हत्या कर दी इसके सुचना लगभग द्वारा महिश सिंग के पुत्र मोहिश सिंग के फोन पर कॉल करके बताए गया कि मैं तुम्हारे पापा के फोन पर फोन कर रही थी वह बोल रहे थे कि हाई मर गया हमर गया जाकर देख कहा कहां है तो मोहिश सिंग अपने घर में अपने खेट पर देखने के लिए तो रास्ति में महिश सिंग म्रत्व अवस्था में खड़े थे गयात हुआ कि महिश सिंग हैवं उक्त लजवती के काफी बीस समय से प्रेम चल रहा था जिस कारण जवती के जीजादने सिंग उक्त प्यार्ड जवान महिश सिंग से इशार रखता था रांपूर से में चोहन की खास रिगरूट क्या नाम आपका मेरे नाम मनुसिंग उन्हों जी जो मडर हुआ है इनका क्या नाम था मैसी कहां के रहने वाले इंदर आनपूर में लगके रहे हैं तो मडर की कुछ बजा पता चली ऑप बजा क्या आपको जो नाम तो जर्पड हुई है करवादी दक्या हत्या कारण क्या क्यों हुए तो आपको कब पता चला उनका शाव कम मिला मैं तो मुझे तो फोन गया था सब्सक्राइट दस ग्यारा बजी अच्छा तो मैं क्या था हुआ है मडर कब हुआ यह मडर करीब नो सब्सक्राइब के बीच में देर रात है तो किसी को रंजीश थी कोई यह रंजी तो कितने लोगे माम लगए दो लोगा नाम हुआ है अच्छा आप